15 मार्च की शाम, लगबग साले साथ बजे का समय हो रहा था आगरा के खेल गाओं के पास के सड़क पर लोग अपने अपने रास्ते पर आ जा रहे थे अचानक वहां मौझूद कुछ लोगों ने ये नोटिस किया कि एक लाल रंकी अल्टो कार सड़क के किनारे वहां काफी समय से वैसी ही खड़ी है यह दरे से देखने पर एक व्यक्ति उस कार की पास गया लेकिन हैरानी की बात ये थी कि कार के अंदर ना ही कोई मौझूद था और ना ही आज पास उस कार का मालिक दिखाई दे रहा था कार पूरी तरह से लोग थी लेकिन फिर भी अब उस वैक्ति के अंदर से कुछ घट फिलिंग साने लगी और अजीब सी बेचानी उसे घहरने लगी जैसे कि उस वैक्ति को ऐसा लग रहा हो कि उस कार में कुछ तो अजीब है इसलिए बिना देरी किये उसने तुरंट आगरा पुलिस को सूचित किया और पुलिस कर्मी ने भी तुरंट उसकी सूचना को दर्ज किया और वायरलेस के माध्यम से उस संदेश को फैला दिया कुछी तेर बाद इलाकाई पुलिस के दो सिपाही वहाँ पेट्रोलिंग बाइक पर पहुँचे और पुलिस ने कार का अच्छे से निरक्षन किया लेकिन बाहर से देखने पर उस कार में कोई भी और समान गतिविदी नहीं लग रही थी कार अभी भी पूरी तरह से लोग थी इसलिए उन्होंने एक चाबी बनाने वाले कारीगर को बुलाया और डुबलिकेट चाबी तयार करने में तकरीबन डेड़ घंटे का समय लग गया अंत में जब कार को खोल कर देखा गया तो उस कार में ऐसा कुछ भी नहीं पाया गया पर एक आगे की सीट पर कागज का टुकड़ा मिला जिसमें केवाल एक फोन नंबर लिखा हुआ था पोलिस ने उस नंबर पर तुरंत कॉल किया और वहीं दूसरी तरफ किसी रिसीपाल नाम के वेक्ति ने फोन उठाया और जब पोलिस ने कार के बारे में पूरी जानकारी दी कि वो कार कहां पर खड़ी हुई है और किस हालात में खड़ी है तो सामने वाला व्यक्ति यानि कि रिसीपाल काफी घवरा गए और घवराते हुए बोले कि ये तो मेरी कार है जिसे कि मेरे बेटी हर रोज कॉलेज जाने के लिए इस्तमाल करती है और आज सुबह भी वो मेरी कार लेकर के गई थी ये सुनते ही पुलिस भी चौक गई और फि इस खबर ने उसके दिलों दिमाग में एक डर पैदा कर दिया था क्योंकि उन्हें अब किसी अन्होनी की होने की आसंका लगने लगी थी यह केस निर्भ्या केस के ठीक तीन महिने बाद ही सामने आया था और इसलिए देश में उस समय तक हालात बहुत ही तनापोर्ण थे और इस मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ यकीन मानो ये केस भी बहुत ही संगीन और काफी कॉंट्रवर्सियल रहा था पर अब जवाल यह है कि आखिरकार नेहा सर्मा के साथ ऐसा क्या हुआ था और क्यूं और क्या उसे अंत में निया मिल पाया था या फिर नहीं हम इन सभी मु करके शुरू से शुरू करते हैं और जानते हैं देश दुनिया की डार्क रियालिटी नेहा शर्मा जो कि देयाल बाग एजुकेशनल इंस्टिटीूट से पी एचडी कर रही थी हमेशा की तरहा उस दिन भी वा सुबह सुबह अपने कॉलेज के लिए अपने पिता की कार पर निकली थी उसने अपने MSC और MFL पढ़ाई पूरी कर ली थी और अब वहीं से पी एचडी कर रही थी उस दिन भी नेहा अपने मा से फोन पर बात कर रही थी और हंसते हुए मा से कह रही थी कि मा आज का दिन भी कुछ खास होगा कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा लेकिन उसे नहीं पता था कि यह दिन उसके जीवन का आखरे दिन साबित होगा नेहा हर रोज अपने समय पर घर लोड़ जाय करती थी लेकिन उस दिन जब वह समय पर घर नहीं पहुँची तो उसकी मा को चिंता हो गई नेहा का फोन बंदा रहा था और बार बार कॉल करने पर भी कोई जवाब नहीं मिल रहा था उसकी मा की चिंता बढ़ती गई उन्होंने तकरीबन पचास बार कॉल किये और अंत में शाम के तकरीबन साड़े पाँच बजे वो मोबाइल आन हुआ और फिर एक अजनबी लड़के ने फोन उठाया और अब इस बात को आप अच्छे से गाठ बांद कर याद रखना क्योंकि ये वो आखरी कॉल था जो कि इस केस को और भी दुखद और रुला देने वाले मोमेंट को सामने लाग कर रखता है जो कि ये हमें आगेक इन्वेस्टिगेशन के दोरान ही पता चलेगा खेर उस अंजान लड़के ने फोन उठाया और नेहा के मा से कहने लगा कि नेहा देदी अभी मोवी की टिकट खरिदने के लिए लाइन में खड़ी हुई है इसलिए फिलाल उनका फोन मेरे पास ही है इतना बोलकर उस अंजान लड़के ने फोन कट किया और मबायल को तुरंत स्विच आफ कर दिया या सुनकर उसकी मा की दिल की धर्कने और तेज हो गई क्योंकि वो समझ नहीं पा रही थी कि आखिरकार ये कोई साधारन बात है या फिर इसके पीछे की कोई और वज़ा आखिरकार रात होने पर भी जब नेहा घर नहीं लोटी और उसका फोन भी बंदा रहा था तो उसके माता पिता को बहुत ही चिंता हुई तो वो उसे ढूणने की कोसिस करने लगे उन्होंने हर किसी से संपर किया नहा के दोस्तों से कॉलेज के विद्यार्थों से लेकिन किसी ने भी नहा की ऐसी कोई जानकारी नहीं दी और अब उसके गुमसुदगी ने पोरे परिवार को चिंता में डाल कर रख दिया था तकरीबन साड़े साथ बजे खेलगाओं के पास सड़क किनारे वही अल्टो कार दिखाई पड़ी जिसे राहगीरों ने देखा था जब पोलीस ने यह खबर नेहा के पिता रिसिपाल को दी थी तो उसके दिल की धड़कने और तेज हो गई थी उन्हें मैंसूस हो चुका था कि अब कुछ अन्होनी हो चुकी है और फिर अगले ही दिन यानि कि सुबर सुबर नेहा के माता पिता पोलीस से स्टेशन पहुँचे और वे पोलीस के साथ इंस्टिटूट पहुँचे पोलीस ने दयाल बाग एजुकेशनल इंस्टिटूट में नेहा के दोस्तों, प्रफेसरों और स्टाप से पोच ताच की लेकिन कोई भी खास जानकारी हाथ नहीं लगी और आखिरकार एक छातर ने बताया कि नेहा को आखरी बार नैनो टेकनोलोजी लैब की तरफ जाते हुए देखा था यह जानकारी मिलते ही पोलीस ने तुरंत उस लैब का रुख किया लैब का दरवाजा बन था और फिर चाभी मंगाई गई और उस दरवाजी को खोल कर देखा गया तो वहां कद्रिस देखकर सबके रौंटे खड़े हो गए लैब के फर्स पर रक्त बिखरा हुआ था और वहीं कोने में नेहा का पार्थिक सव पड़ा हुआ था उसकी सलवार गुठनों तक खिसकी हुई थी और उसका चहरा ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने अपने आखरी पलों में बहुत ही दरद को जहला हो यह द्रिस वहां मौजूद सभी लोगों को जहजूर कर रख देने वाला था नेहा के सरीर पर कही जगा गहरे जखम थे खास करके गले और पेट के हिस्सों में पास में ही एक कांच की पाइपेट तूटी हुई पड़ी थी जिसका एक हिस्सा उसके सरीर में धसा हुआ था इसी के साथ वहां रक्त में लिप्टे हुए बहुत सारे टीसू पेपर भी बिखरे हुए थे जिसका साफ मतलब ये था कि अपराधी ये कृत्त करते समय बार बार अपने हाथों को साफ कर रहा था और शायद उसने सबोत मिटाने के भी काफी कोसिस की थी बाकि ये नजारा जितना गंभीर था उतना ही सवाल खड़ा कर देने वाला कि आखिरकार नेहा के साथ ये सब किसने और क्यूं किया और इसे रहसमें गुत्थी को सुलजाने के लिए पहले तो लैब को सील कर दिया गया और फोरेंसिक टीम को बुला लिया गया नेहा के सब को वो समॉडम के लिए भेज दिया गया और पुलिस ने घटना की बारीकी से जाच करना सुरू कर दी हलाकि इसी दोरान नेहा के परिवार वालों का हांसला तो तूठी रहा था क्यूंकि उन्हें नहीं पता चल पा रहा था कि वे किस से मदद मांगे और कौन इस भयानक कांड का दोसी था पुलिस की जाच तेजी से आगे बढ़ रही थी क्यूंकि लोगू का प्रेशर था कॉलेज के विद्यार्थियों के साथ आम पबलिक भी सलकों पर उतराई थी हलाकि कॉलेज के परफेसर ने पुलिस को एक सक्की निगाहों में रखते हुए एक लड़के का नाम बताया उदै सौरूप उदै सौरूप एक हाई परफाइल परवार से तालुकात रखता था इसलिए पुलिस को उससे पूछ ताच करने में बेहदी सतर्क रहना पड़ा पूछ ताच के दोरान उदै ने ये दावा किया कि वो तु नेहा को जानता ही नहीं है और पुलिस को भी उस समय तक अभी कोई ठोज सबूत मिला ही नहीं था और फिर ऐसे ही कुछ दिन और बीते जो कि आगेक इन्वेस्टिगेशन के दोरान एक और नाम सामने आया एक ठेकेदर विसाल शर्मा जो कि पुलिस ने उसे सक्केदारी में रखते हुए उसे हिरासत में लिया और उसके घर की तलासी ली और घर की तलासी लेने के दोरान कपड़ों की फॉरंसिक जाँच के लिए भेज दिया गया तो ये मामला और भी उलजगर रह गया क्योंकि फॉरंसिक जाँच के बाद ये पता चला कि जो विसाल के कपड़ों पे लाल धबे पाए गए हैं वो रक्त के नहीं बलकि पेंट के हैं क्योंकि विसाल का कहना सही नि देहांत अत्यधी करक्त बह जाने से हुआ था उसके सरीर पर कुल 17 गहरे कट के निसान पाए गए थे लेकिन इस रिपोर्ट ने ये साफ नहीं किया था कि निहां के साथ दुसकर्म हुआ था या फिर नहीं और अब तक कि जाच के दोरान पुलिस वालों के हाथ बिलकुल खाल जिसके बाद जनता का दबाव बढ़ता देख पुलिस वालों ने इस जाच को एक नए सिरे से सुरू करने का फैसला किया और फिर फॉरेंसिक टीम को फिर से उसी नैनो बायो टेकनोलोजी लैब में भेजा गया जहां नेहां का सब मिला था इस बार जाच के दोरान फॉरें जिसक लैब भिजवाया और डीने प्रफाइलिंग शुरू कर दी गई कुछ दिन बाद जाच रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया कि बालों का डीने प्रफाइलिंग उदै सौरूप से मेल खाती है जो कि पुलीस की पहली पोचताच में उदै ने नेहां को जानने से बिल पोचताच करती है और लंबे समय तक चली पोचताच के बाद उदै ने अपना जुर्म कबूल कर लिया उसने बताया कि वो नेहां को लंबे समय से पसंद करता था लेकिन उसने कभी भी अपनी भावनाओं को जाहिर नहीं किया जब उसने अपने प्यार का इजहार किया तो नहा ने उसे साफ इंकार कर दिया नहा का इंकार उसके एहंकार को ठेस पहुचा गया और धीरे धीरे उसके मन में नफरत और गुसापन अपने लगा और उस दिन जब नहा लैब में अकेली थी तो उदै ने मौका का फैदा उठाया और उसे डराने की कोसिस की नहा ने उसक सामना किया, लेकिन उदये ने गुस्से में आकर उसकी जान ले ले लेकिन इससे पहले जब दोनों में बातचीत हो रही थी, तब उसी दोरान ये ड्रॉइंग बनाई उदये और ये ड्रॉइंग को लेकर दवा कि उदये पहले से ही इस घटना करम को अंजाम देने को तयार बैठा था और इसलिए उसने कुछ ऐसी ड्रॉइंग उसकी तयार की थी और जब बातों ही बातों में दोनों जड़प हुई तो उसने वहां रखी हुई क्लोरोफॉर्म को निहा को पहले सुंगाया जिससे की वो बेहोस हो चुकी थी इसके बाद उदय उसके साथ दुसकर्म करने की कोसिस करता है इसलिए उसकी सलवार घुटनों तक सरकी हुई पाई गई थी पर इतने में निहा को होसा चुका था और वो उसका विरोध करने लगी और इसी विरोध के दौरान पास में रखी हुई पाई पेट को तोड़ कर उसने लगातार उसके उपर वार किये जिसके चलते नेहा का दम वहीं पे तूट गया और उसके बाद उदै ने सब को चिपाने की पूरी कोसिस की और सबूतू से भी काफी छेड़ छाड़ की और जब उसे समझ में आ गया कि वो अब इसे ना तो चिपा सकता है और नहीं सबूतो को मिटा सकता है इसलिए वो वहां से उसे उसी हालत में छोड़ करके भाग गया लेकिन उससे पहले उसने लैब को लॉक कर दिया था क्योंकि उसके पास लैब की दूसरी चाबी मौजूद थी और उसकी कार को चला करके बीच सुनसान रास्ते पर छोड़ आया था जो की वहां पर पाई गई थी उसकी अल्टोकार लेकिन चंद बाल के टुकडे जो की निहा के हाँ था पाई के दौरान तूटे थे उसी बाल से वो पकड़ा जाएगा उसे उसका बिल्कुल भी अंदाजा नही था जो की वो पकड़ा भी गया था लेकिन हाँ एक और बात जो की मैंने आपको सुरू में ही खास करके ध्यान में रखने को कहा था कि तकरीबन साड़े पांच बजे साम के समय जब नेहा की माने नेहा को कॉल किया था उसके मॉबाइल पर और जिस लड़के ने फोन उठाया था वो लड़का उदै ही था पर दुख दाई और भयानक बात यहां पर ये थी कि जब नेहा की मा को वो लड़का यानि की उदै ये बता रहा था कि नेहा दिदी मुवी टिकट खरिदने के लिए लाइन में खड़ी हुई है तब नेहा बेचारी जमीन पर पड़ी हुई थी और बेबस होकर अपनी मा की आवाज सुन रही थी और जिर आब सोच कर देखो कि ये सिन कितना ही भयानक और इमोशनल कर देने वाला था खेर उदे की गरफतारी के बाद ये मामला अदालत में पेस किया गया नेहा के परिवार ने उदे को सजा देलाने के लिए हर संभव परियास किया पबलिक का दबाव भी उस समय काफी बना हुआ था और उदे के खिलाफ काफी ठोज सबुत अदालत में पेस किये गए अदालत ने उदय को दोसी करार दिया लेकिन सजा उतनी कड़ी नहीं सुनाई गई जितनी की लोगों ने उम्मीद की थी उदय को जेल की सजा सुनाई गई लेकिन कुछ साल बाद वो जमानत पर रिहा भी हो गया था पर फिर से उद्य को जेल हो गई लेकिन अब जाते जाते मेरा आप सबी से बस एक ही सवाल है जिसका जबाब आपको जरूर देना है कि क्या नेहा को सही माइनों में न्याय मिल पाया और अगर यही न्याय है तो अब उमेद आप छोड़ ही दो कि इस बार लेड़ी डव्टर कुछ न्याय मिल पायेगा क्योंकि इस मामले में तो न जाने किन किन लोगों का हाथ रहा है हमारे कानून में ऐसी क्या सजा होने चाहिए जो कि अपराधियों की अपराध करने से पहले सोच कर ही उसके रूह तक को कपा दे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा लेकिन हाँ अगर हो सके तो अपने भाई को इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लिजेगा धन्यवाद